दूस्तो रिसी बेद्वियस की महाभारत को असली महाभारत समझा जाता है लेकिन ये कहा जाता है कि वो महाभारत तीन चरणों में लिखी गई थी उसके पहले चरण में 8800 स्लोक लिखे गई थे और दूसरे चरण में 24000 स्लोक लिखे गई और अगर तीसे जरन की बात करें तो उसमें लगबग एक लाग सलोक लिखे गए थे यानि कि गुल्मिला के एक लाग 32.800 सलोक लिखे गए दोस्तो इतने सारे सलोक लिखने में आजकल के समय में भी लोगों के पसीने छूट जाएंगे और उस समय में इन इस लोकों को लिखना किसी चमतकार से कम नहीं था और ये चमतकार पार्वत्ती पुत्रगणीस के अलावा और कोई नहीं कर सकता था दोस्तों यह कहा जाता है कि महावारत को हर घर में होना चाहिए और इसके साथी महावरत को पंचम बेद भी कहा गया है और इस महावरत के अंदर कई ऐसी घटनाई, संबंध और ज्ञान विज्ञान के रहसे चुपए हुए है जो आज तक हमसे चुपाए गए है महावरत का हरे के पात्र जीवन थे चाहे वो कौरव, पांडव, कर्ण, कृष्ण या फिर कोई और हो दोस्तों हमारे पिछली वीडियो में हमने ये कहा था कि जब कर्ण आकरी सांसे ले रहा था तब कृष्ण ने ब्रामन बनकर कर्ण से दान्मी सोना मांगा था और कर्ण ने सोनी की जगा अपना सोनी का दान्म दिया था वहीं कुछ लोगों का ये कहना था कि कर्ण का सर धर से अलग हो गया था तो वो अपना दान्म कैसे दे सकता है तो मैं आपको बता दूँ जब अर्जुन ने करण को तीरो से लहुलुहान कर दिया था उसके बाद ही स्री किष्ण गई थे और सूने का दान देने के बाद ही करण का सरधर से अलग हुआ था क्योंकि स्री किष्ण को पता था कि आगरी बांड करण के प्रांड ले लेगा मुझे उम्मीदें आपका डाउट किलियर हो गया होगा और आज की इस वीडियो में हम महावारत के कुछ और रहसे जानने वाले हैं जिसके बारे में हमें कभी बताया नहीं गया है इसलिए इस वीडियो का पूरा जरूर देखना क्योंकि अधुरा ग्यान किसी काम का नहीं होता वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें कि मैं आपके लिए ऐसे इन्फोमेटिब वीडियो लाता रहता हूँ तो चलिए फिर वीडियो की सुरुवात करते हैं धूस्तो महावरत के आदी पर्व की अनुसार एक दिन राजा पांडू आखेट के लिए निकल रहे थे और जैसे ही वो जंगल में पहुँचे उन्हें एक हीरन दिखाए दिया और वो उस हीरन को तीर से मार देते हैं और उस हीरन को मारते ही उसमें से एक रिसी निकलते हैं और वो रिसी मनने से पहले पांडू को स्राप देता है और ये कहता है कि तुम भी मेरी तरह मरोगे और इसी डड़ से पांडू अपनी सारी संपती दरतराष्ट को सौप देता है और वो अपनी पत्नी कुंती और माध्री के साथ जंगल में चले जाते हैं इंगल में जाने के बाद वो सन्यासी का जीवन व्यतियत करने लगते हैं और पांडू बहुत दुखी थे क्योंकि उनकी एक भी संतान नहीं थी और पांडू ने कुंती को समझाया था कि कुंती को किसी रिषी के साथ समागम करके संतान उत्पन करनी चाहिए कि कुंती किसी और पुरुस के साथ नहीं सोना चाती थी तब ये पांडूँ से एक कथा सुनाते है कि प्राजेन काल में इस तरियाँ पुरी तरेके से सोतंतर होती थी जिसके साथ वैं चायें समगम कर सकती थी इस तरीके से पसुपक्षी करते हैं उसी तरीके से इंसानों को भी अधिकार था केवल रितुकाल में ही पत्नी पती के साथ समागम कर सकता था और उसके अलावा इस तरियाँ सोतंतर होती थी और पुराने समय में यही धर्म था और कोई भी इसका विरोध नहीं करता था क्योंकि उस समय में यह एक साधान सी बात हुआ करती थी उसी समय एक उद्दालग नाम के प्रसिद मुनी भी थे एक पुत्र था उसका नाम सुएत केतु था एक बड़ सुएत केतु अपनी माता पिता के साथ बैठा था तब ही एक भ्रामाण आया और सुएत केतु की माग का हाथ पकड़ कर बोला आउ चले और अपनी माग को इस तरीके से जाते देख सुएत केतु बहुत ही गुसा हो गया लेकिन तब ही उसकी पिता ने उसे समझाया कि नियम के अनुसार इस्त्रिया गायों की तरह होती है जो किसी के साथ भी समागम करने के लिए सुतंत्र होती है इसके बादी सुएत केतु ने ये नियम बनाया था कि इस तरियों को पती के प्रती वफदार होना चाहिए और उसे किसी अन्य पुरुस के साथ किसी भी तरीके का सम्मद नहीं बनाना चाहिए इसके बाद पांडू कुंती को और भी खताय सुनाते हैं और कुंती को ये विजवास दिलाते हैं कि किसी और पुरुस के साथ अगर वो समगम करती है तो उससे कोई भी पाप नहीं लगेगा दोस्तों ये कहानी बहुत ही कम लोग जानते होंगे लेकिन यही सत्य है और अगर इस कहानी को बताने में उससे कुछ कमी रह गई हो तो उसे कमेट में लिखना ना भूले और ऐसे ही कई रामाड और महामारत के को जन सुने रहस्यों को मैं अपने चैनल पर लाता रहूँगा इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और अगर वीडियो से आपको थोड़ी सी भी जन करने मिली हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें बाकि मैं लेकर आता रहूँगा आपके लिए ऐसे ही इंपोमेटिव वीडियो तब तक के लिए अपना खैल रखें खुश रहें और वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत सुक्रेब